जोदपूर में एक महिला मॉडल के होटल लॉर्ज की साथवी मंजल से कूद कर खुदकुशी करने की कोशिश के मामले में पुलिस ने संसनी खेज खुलासा किया है। इस मॉडल के माध्यम से राजस्थान के राजस्व मंतरी रामलाल जार को हानी ट्रेप में फसाने की साजश रची जा रही थी। इसके लिए दोनों ने मॉडल के उपर जार के साथ सोने के लिए दबाव बनाया लेकिन इसमें वो काम्याब न हो सके। दीपिका खुद एक मॉडल है और जैपुर की रहने वाली है। भीलवारा के सरकेट हाउस में मंतरी से की मुलाकात जोद पूर के डीसी पी ने बताया कि दो अन्य लड़कियों के साथ दीपिका और अक्षत ने भीलवारा के सरकेट हाउस में रामलाल जाट से मुलाकात भी की थी। कुछ समस्याओं के बहाने यह मुलाकात हुई थी। कुछ कागजाद जाट को दिखाए गए। इन्हें देखने के बाद जाट ने साफ कह दिया कि यह उनसे जुड़ा हुआ मामला नहीं है। इस से ज्यादा बात आगे नहीं बढ़ पाई। दोनों आरोपी सरकेट हाउस के सामने स्थेत एक होटल में ही ठहरे थे। उन्होंने बताया कि अमूमन इस तरह के काम में लगे लोग किसी प्रभावशाली व्यक्ति को हानी ट्रप में फसा कर उसके माध्यम से अपने काम करवाते हैं। नहाते समय बनाया था विडियो और विवर को होटल की साथवी मंजल से कूद कर एक मॉडल ने खुद कुशी करने की कोशिश की थी। मॉडल के परिजनों ने बताया कि उसे ब्लेक मिल किया जा रहा था। फोटो शूट के नाम पर कुछ लोगों ने नहाते हुए उसके विडियो बना लिये थे। विडियो बनाने के बाद उस पर एक नेता के साथ सोने के लिए दबाव बनाया जा रहा था। उधर, पुलिस ने मॉडल से मंगलवार को करीब देड़ घंटे पूचताच की। मॉडल के भाई की रिपोर्ट पर रातानाड़ा पुलिस इस ब्लेक मिलिंग केस की जांच कर रही है। फोटो शूर के बहाने उधर पूर बुलाया मॉडल के परिजनों के अनुसार, उधर पूर में साड़ी वजूरी की मॉडलिंग के लिए गई थी। उधर पूर की दीपिका और अक्षत नाम के लोगों ने उससे मॉडलिंग कराई। वहाँ से भीलवाड़ा ले जाया गया सरकेट हाउस के सामने होटल में रुकवाया। दोनों ने बाथरूम में नहाते हुए मॉडल के आपत्ति जनक वीडियो बना लिए। उसे भीलवाड़ा के सरकेट हाउस में ठहरे किसी नेता के पास भीजा गया। मौडल ने इससे इंकार कर दिया तो उसे ब्लेक मिल करने लगे। यह करकर दबाव बनाया कि तुम्हारे विडियो हमारे पास हैं। इन्हें वाइरल कर दिया जाएगा। यह भी पढ़ें जोदपुर के होटल की साथवी मंजल से इसलिए कूदी मौडल उदैपुर बुला कर नहाते हुए विडियो बनाया। सर्किट हाउस में रुके नेता के साथ सोने को कहा।